आज हम लोग आपकी वॉक्षिट असेश्मेंट नंबर तीन करने वाले जो आपकी क्लास एर्थ की मैथ की असेश्मेंट है सोला तारीक की बच्चो यह आपकी असेश्मेंट है यहां पर आपका टॉपिक दिया गया है कार्य पत्रक पर आधारित वर्ग और वर्ग मूल ठीक है बच्चो देखिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप यह खुच जरूर एक बार सॉल्फ करोगे फिर आप लोग मेरी वीडियो से मैच कर सकते हो सबसे पहले आपको 99 स्क्वेयर माइनस वन का मान बताना है इसकी वैल्यू बतानी है देखो बहुत असान है जब आप 99 करोगे तो पहले आपको इसकी मंटिप्लाई करनी पड़ेगी जैसे आप मंटिप्लाई करोगे फिर उसमें से क्या करना है आपको बन माइनस कर देना है तो बच्चो कितना इजी था यह आपको ऐसे करके तो क्या आपका अंसर आजाएगा 9801 माइनस एक करना है तो आपका कितना आएगा 9800 तो यह आपका अंसर आजाएगा ड़ी के सेकंड में आपका पूछे था एक वर्गय कार बोड का छेत्रपल एक कोई बोड है जिसका छेत्रपल आपको कितने दिया एक 144 तो बच्चो हमने क्या दे 144 तो बच्चो इसका वर्ग क्या होता है 144 का तो बच्चो यह 12 होता है हमने पहले भी पढ़ाता है 1221 के वर्गमुल की संखिया के अंत संभवत कौन-कौन से संखिया हो सकती है 121 के वर्गमुल इसका वर्गमुल बच्चो किसका होता है यह 12 का होता है तो इसमें पूछा इक काई अंके समवत कौन-कौन से हो सकते हैं तो देखिए क्या आएगा आपकी इसका दो दुनी चार एक तो आपका चार होगा ठीक है और आपका दूसरा ठीक है एक तो आपका कौन-कौन से हो सकते हैं चार ही हो सकता है क्यूंकि आपका 121 इसमें दिया गया है ठीक है कि अ देखिए इसको आप कैसे निकालोगे 121 को देखिए और तो आपका आ रहा है पर इसमें पुछा है कि वर्गमूल की संख्या के इकाई अंग संभवत कौन-कौन से हो सकते हैं इसको देखो 121 ये इकाई अंग एक हो गया तो इसका आपको बताना है कि कौन-कौन से इसके बीच में आएंगे तो देखिए पहले एक से करोगे तो एक आएगा ठीक है और आप दो के बीच में नहीं आएगा करते जाए आठ में अठो टू 64 नहीं आएगा 9 में जाके आएगा 9 निव 81 तो ये एक आगया और यहाँ पे एक आगया तो एक में आ रहा है और नाइन में आ रहा है तो यह आपका अंसर आ जाएगा ठीक है ऐसे आपको पता करना है वह वाला तरीका इसमें नहीं चलेगा कि आप पहले इसका वर्गमूल देखो फिर आप इसको ठीकाई के अंको इंटू करो तब चार आ रहा था लेकिन यह वाला तरीका यहाँ पर नहीं चलेगा ठीक है अप्शन के हिसाब से हमें अंसर करने होते हैं कोशन को देखिए इसमें दिया गया एक्स स्क्वेर साथ हजार दोसो पच्चिस है तो एक्स की वैलू निकाली है तो देखो तो इटिफाइफ इंट्व 85 जबाल करोगे पांच पूरे आपके पच्चिस आठ पने चालीज और दो आपका 42 ने चालीज चालीज इस एक अठोटू 6ट यह पांच दो चार चार आठ और यह च्छैंट तो आपने देखा यह किसका निकल के आया चार और यह चार-चार एके अठ्थ्थू-ठ्थू-ठ्थू-ठ्थू-चॉंस-थू हमने क्या देखा 20-45 यहां पर 4 हासिल भी लगाये था डोटो 4 कितना होगा है कि आठ ठीक है एक किटने होगा है यहां पर 12 हुए हमने हासी नहीं जोड़ा था यहां पर कितना था यहां पर 6 जुड़ गया है यहां पर आठ आ गया तो 722 आ गया तो 85 इसका अंसर आ गया अब देखिए नेक्स्ट आपका दिया गया है 5 एक वर्गाकार रुमाल की भुजा कितनी है 16 सेंटिमेटर इसका छेतर फल क्या होगा इसका आपको क्या पुछा बच्चो छेतर फल फूचा है तो आप लोग देखोगे आप सिंपली से कर सकते हो तो देखिए सेंटिमेटर सक्वेर आप क्या करतोगे इसकी भुजा का स्क्वेर कर दोगे भुजा कितनी दिए 16 सोला सुला का स्क्वेर कितना जागा 256 आपका बच्चो बच्चो वो होते हैं कि जो अगर दो डिजिट है वो एक के बड़ाबर होती है तो यह तो एक वल नहीं आ रहा है अब देखें नेक्स देखते हैं आपका है अच और शैए और दस पहली certified नहीं पुछा दा तो येवाला नहीं और सारे होंगे इसके मतलब टो ऐसे आप ट्रेक्से हमियो कैसा संक्या कि एक से लएक और कितनी क्राम क ? विश्म क्राम करना हो तो आप एक के पहले एक से लेके पहले एक विशंव संक्या देखनी है तो दस देखने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस यह दस हो गई आपकी तो देखो इसका आप ऐसे भी निकाल सकते हैं तो पूछा है तो हंड्रेट का रूट कर दीजिए 10 तो आपका यह कितना जाएगा दस आजाएगा इसका सो का क्या जाएगा दस आजाएगा जिसका भी पूछा उसका आप ऐसे करके निकाल सकते हैं जरूरी नहीं है आपको पूरा ऐसे करके ही करना है तो एक ट्रिक थी जिससे आप ऐसे करके भी निकाल सकते हो नहीं तो आपको सारा लिखना पड़ेगा सारा एक से लेके दस तक अब देखे इसमें एड दिया गया है इसमें पूछा गया है कि दी गई संख्याओं में से कि संख्या और उसकी बर्की इकाई का अंक समान है तो मान लीजिए आपका तीन दिया है तो आप जब इसको तीन इंटू तीन करोगे तो नो आ रहा है यह तो समान नहीं है तो यह से मारा इसका आपने वर किया यहां पांच आया और यह भी पांच है तो यह आपका अंसर आ गया सीधा अब नाइन दिया गया है वह पायतगोरत तिर ग्याद करना है जिसकी एक संक्या बारा होनी चाहिए पहले यह से तो सत्तू सत्तू नंचास हो गया बारा का बारा आपका 144 हो गया तेरा इंटू तेरा बच्चों कितना आपका 169 बच्चों इसको जब एड करोगे 169 प्लस और 169 आपको ग्याद करना है जिसकी एक संक्या बारा हो गया अब इससे पहले एड करते है 144 प्लस 49 चार और नो कितना आगया आपका 169 नहीं आएगा यह तिर्ग नहीं है तिर्ग नहीं है यहां पर आठ और एक 9193 आएगा बच्चों यह भी तिर्ग नहीं है तो यह भी तो आठ आगया यहां चेह हैं तो यह वाला और यह वाला बस्ता है अब देखिए यह पांच पुरे पच्चीस प्रस बारा का आपको कितना आगया 144 और आपका 169 अब देखिए इसको आप एड करोगे पांच और नो आ गया और नो और दो 6 आगया 169 169 यह दोनों आपके होते हैं इसे दोनों को फिर्चा करेंगे इसमें से एक एकसा होगा जो नहीं होगा ठीक है देखो 12 इंटू 12 आपने किया क्या है आपका 144 प्लस किया आपने 15 इंटू 15 15 इंटू 15 बच्चों आपका एक बार कर लेते हैं इसे 5 पूरे 25 दो पांच अगम 5 और दो साथ पांच यहां पर एक तो आपको कितना आया पर यहां पर इन दोनों का आप एड़ करोगे पांच और साथ बच्चों आपको 12 आ गया और यहां पर हसी लगा एक तो बच्चों 225 आएगा मैंने यहां पर 256 लिख दिया था तो 256 नहीं आएगा 225 आएगा अब देखिए अब यहां पर यह यह अंसर निकल गाता है डी तो इसका अंसर बच्चों के है डी है यह वाला अंसर ठीक है तो सभी बच्चे लिख देंगे अब लाश्ट आपका कोशन है दसमलव संख्या 7.29 का वर्गमूल बताना है देखिए बहुत असान है 7.29 लिखिए इसका पॉइंट हटा दीजिए तो 2-0 लग गई नीचे अब देखिए आपका यह किसका होता है 7.29 तो बच्चों यह आपका 27 का होता है आप निकाल के देख सकते हो सत्तू सत्तू 49 साथ दुनी 14 चोदा और 2 चोदा और 4 बच्चों आपका 18 तो जब आप इससे डिवाइड करोगे तो 2.7 आजाएगा तो 2.7 आपका अंसर आगया होफफुली आपको यह वक्षूट अच्छे से समझ में आई होगी तो सभी बच्चे इसे वक्षूट को कंप्लीट करेंगे और अपने टीचर से चेक कर आएंगे और अगर आप लोग गिफ पाडिसिपेट करना चाहते हो गिफ जिलना चाहते ह में लिंक दे गया वहां से जाके आप कंडिशन में पाडिसिपेट कर सकते हो गिफ जीच सकते हो ठीके बच्चों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल दन भाई भी सेफ इस्टे हल्दी जय ही जय भारत